Jharkhand के ज़िलों का जो सीरीज हमने स्टार्ट किया है, इसी में आज हम लोग देखेंगे पश्चिम सिंहभूम जिला के बारे में। पश्चिम सिंहभूम जिला में एक वन है, सरंडा वन, जिसको 700 पहाड़ियों वाला क्षेत्र कहा जाता है। इस ज़िले का स्थापना 16 नवंबर 1990 में हुआ है। अगर Jharkhand में इसकी हम अवस्थिति देखें तो ये Jharkhand के दक्षिणी भाग में स्थित है। इस ज़िले का कुल क्षेत्रफल है सात हज़ार दो सौ चौबीस वर्ग किलोमीटर और वन क्षेत्रफल है तीन हज़ार आठ सौ इकतालीस वर्ग किलोमीटर। इस जिला की अगर हम चारों दिशाओं में देखें तो पूर्व की ओर सरायकेला जिला है, पश्चिम की ओर सिमडेगा और खूंटी जिला है, उत्तर की ओर रांची जिला स्थित है और दक्षिण में ओडिशा स्थित है। इस जिला से प्रवाहित होने वाली प्रमुख नदियां हैं स्वर्णरेखा, दक्षिणी कोयल, बेतरनी, खरकई, रोरो, देव, कारो और कोयना नदी। इस जिले में स्थित जलप्रपात है हिरनी जलप्रपात, लुपुंगुटू जलप्रपात और थाकोरा जलप्रपात। हिरनी जलप्रपात रांची चाईबासा मार्ग पर चक्रधरपुर से 40 किलोमीटर उत्तर की ओर स्थित है। लुपुंगुटू जलप्रपात चाईबासा से दो किलोमीटर की दूरी पर बसे लुपुंगुटू गांव में स्थित है और थाकोरा जलप्रपात पश्चिमी सिंहभूम के मझारी प्रखंड के अंतर्गत बिदारी गांव से छः किलोमीटर दूर स्थित है। इस जिले में स्थित ऐतिहासिक स्मारक है कैसनगढ़ का किला। ये किला पश्चिम सिंहभूम जिला में ही चाईबासा से दक्षिण पूर्व की ओर कैसनगढ़ में स्थित है। दूसरा है जैतगढ़ का किला। ये किला चाईबासा से 55 किलोमीटर दक्षिण की ओर बैतरनी नदी के किनारे जैतगढ़ में स्थित है और इस किले का निर्माण राजा काला अर्जुन सिंह ने कराया था। तीसरा है जगन्नाथपुर का किला। ये किला चाईबासा से 38 किलोमीटर दूर जगन्नाथपुर में स्थित है और इसका निर्माण राजा जगन्नाथ सिंह ने कराया था। चौथा है चक्रधरपुर की राजवाड़ी। ये राजवाड़ी चक्रधरपुर में स्थित है। इसका निर्माण 1910-20 के दौरान राजा अर्जुन सिंह के पुत्र राजा नरपति सिंह ने कराया था। ये राजवाड़ी ईंटों से निर्मित है और तीन मंजिल की संरचना वाला ये राजप्रसाद अपनी रंग महल और अपनी सुंदरता के लिए प्रसिद्ध है। बाद में राजा नरपति सिंह की पुत्री शशांक मंजरी ने इसे बेच दिया। इस जिला में स्थित प्रमुख धार्मिक स्थल है बेनीसागर मंदिर समूह। ये मंदिर चाईबासा से पचासी किलोमीटर दूर मझगांव प्रखंड, वहाँ से 16 किलोमीटर दूर स्थित है। इसे बेनू सागर भी कहा जाता है। बेनू सागर वास्तव में एक बड़े से तालाब का नाम है जो कि 60 एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है। यह प्राचीन शिव मंदिर है जिसका निर्माण 602 से 625 ईस्वी के मध्य का बताया जाता है और यहाँ पे छठी शताब्दी का 33 छोटी छोटी मूर्तियाँ मिली है जो कि हनुमान, गणेश, शिवलिंग आदि है। दूसरा है महादेवशाला मंदिर। इस जिले में निवास करने वाली प्रमुख जनजातियां हैं संथाल, मुंडा, हो, खड़िया, भूमिज, गोंड, असुर और सबर जनजाति। इस क्षेत्र में पाए जाने वाले खनिजों के नाम है लौह अयस्क, मैंगनीज, चूना पत्थर, तांबा, सोना, एस्बेस्टस, बेराइट, वेनेडियम और काइनाइट। इसी के साथ यहाँ पे उद्योग भी है, इंजीनियरिंग वर्कशॉप उद्योग सिनी, एसीसी सीमेंट उद्योग चाईबासा, सोमेंट वर्क्स उद्योग झींकपानी। 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ की कुल जनसंख्या है पंद्रह लाख दो हज़ार तीन सौ अड़तीस। पुरुष जनसंख्या है सात लाख उनचास हज़ार तीन सौ पचासी। महिला जनसंख्या है सात लाख बावन हज़ार नौ सौ तिरपन। बाल जनसंख्या है दो लाख इकसठ हज़ार चार सौ तिरानबे और लिंग अनुपात है एक हज़ार नौ, अर्थात प्रति एक हज़ार पुरुषों पर महिलाओं की संख्या है एक हज़ार नौ। बाल लिंग अनुपात है नौ सौ तिरासी। साक्षरता दर है अंठावन दशमलव छः तीन प्रतिशत। पुरुष साक्षरता दर है इकहत्तर दशमलव एक तीन प्रतिशत। महिला साक्षरता दर है छियालीस दशमलव दो पाँच प्रतिशत और जनसंख्या घनत्व है दो सौ आठ। Jharkhand में टोटल पाँच प्रमंडल है। पांचों प्रमंडल में से पश्चिमी सिंहभूम जिला कोल्हान प्रमंडल के अंतर्गत आता है और यहाँ का मुख्यालय है चाईबासा। पश्चिम सिंहभूम जिला में अनुमंडलों की संख्या तीन है, सिंहभूम, पोड़ाहाट और जगन्नाथपुर। यहाँ प्रखंडों की संख्या अठारह है। प्रखंडों के नाम है हाटगम्हरिया, कुमारडुंगी, जगन्नाथपुर, मंझगांव, चक्रधरपुर, खूंटपानी, तांतनगर, मझारी, झींकपानी, बंदगांव, गुदड़ी, नवामुंडी, मनोहरपुर, सोनुआ, गौलकेरा और आनंदपुर। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख लें। Thank you.